नमस्कार दोस्तों जय श्री कृष्ण राधे राधे अगर आपकी नींद भी सुभध 3 से 5 बजे के बीच खुलती है तो जानिए इस वीडियो में की ऐसे में आपको क्या संकेट मिलते हैं साथ ही हम आपको बताएंगे कि ऐसे में आपको कौन सा काम जरूर करना चाहिए अगर आप वो काम नहीं करते हैं तो आप अपना ही नुकसान कर बैठते हैं इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा ऐसे संकेट जिन से आप जान सकते हैं कि भगवान आप से बहुत खुश है और जल तो इनसान की किस्मत चमकने से पहले उपर वाला ये तीन संकेट जरूर देता है हो सकता है इन में से कोई एक संकेट शायद आपको भी मिला हो तो आए देखते हैं दोस्तों पुरानी कहावत है जब भी उपर वाला महरबान होता है तो दौलत छपर फाड़ कर देता है भग इसे यह संकेट जोर देते हैं आपको बता दें ऐसा हम नहीं कह रहे हैं बलकि ऐसा पुरान में भी कहा गया है तो दोस्तों चलते हैं और सुनते हैं गुरू जी से की वो क्या कहते हैं इसके बारे में जब भी किसी व्यक्ति के अच्छे दिन आते हैं तो इश्वर उसे यह स इसे में रात को कुछ लोगों की नींद एक समय पर तूट जाती है, कई बार रात में लोगों की नींद खुल जाती हैं, वे इसे नॉर्मल मानते हैं, लेकिन यह नॉर्मल बात नहीं कभी पेशाब जाने या फिर कभी प्यास लगने पर. नींद तूटना आम बात है, इस तरह की नींद खुलना कोई चिंता की बात नहीं है, लेकिन अगर रोजाना रात में एक ही समय पर आपकी आख खुलती है, तो इसकी कुछ वजह हो सकती है, रात ग्यारह से एक बजे के बीच आख का खुलना यदि आप रातरी ग्यारह से एक बजे के बीच में अचानक सोते हुए उठ जाते हैं, तो आप किसी बात को लेकर बहुत ज्यादा परेशान है, ऐसे में आप गायतरी मंत्र का जाप करें, अगर रात बारह से दो के बीच खुलती है, आपकी नींद तो यह व्यक्ती के गुसे की ओर संकेत करता है, इस समस्य समस्या से निजात पाने के लिए आप ठंडा पानी पी लें और ऐसी समस्या से, निपटने के लिए आप सोने से पहले अपने हाथ पैर धो लें, ऐसा नियमित करने से आपको सकाराक्मक परिणाम मिलेंगे, लेकिन जिन लोगों की नेंद रात तीन से पांच बजे के बीच तो इसका मतलब क्या होता है, चलिए जानते हैं, लेकिन दोस्तों इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि विडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आपने अभी तक चैनल धर्मलोग को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर प्रेस करें, दोस्तों उससे पहले हम, लोग यह जान लेते हैं कि जब भी किसी व्यक्ती के अच्छे दिन आते हैं, तो इश्वर उसे यह, संकेत जोर देते हैं, आप भी जान लीजिए क्या आपको मिले हैं, यह संकेत चलिए जानते हैं, दोस्तों कामूली बात ना समझे, यह संकेत बहुत ही शुभ माना जाता है, ऐसा माना जाता है, कि रात के तीन बजे के बाद देवी देवताओं की शक्तियां जागरित हो जाती है, जो आप से बहुत कुछ कहना चाहती है, ऐसे में आपका बार-बार तीन बजे के बाद उठना काम्य प्रार्थना अवश्य सुनते हैं लेकिन दोस्तों जब भी अगर आपकी आख तीन से पांच बजे के बीच खुलती है तो आपको यह काम जोर कर लेना चाहिए जो स्वय इश्वर आपसे चाहते हैं अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपको शुब फल की प्राप्ती नहीं होती क्या है वह काम हम आगे विडियो में बताएंगे लेकिन उससे पहले चलिए जान लेते हैं कि ऐसे ही और संकेट क्या है दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगर आपको आपके सपने में उचे उचे परवत दिखाई देते हैं और वहां से बहता हुआ ज़ाड़ना आपको दिखाई देता है और इस जल को आप पी लेते हैं तो निश्चित तोर पर आपको काम्याबी अवश्य प्राप्त होती है और इस संकेत का मतलब है कि खुद इश्वर आपको आशिरवाद दे रहे हैं नमबर तीन दोस्तों शास्त्रों के अनुसार अगर आपके सपनों में देवी देवता दिखाई देते हैं तो यह बहुत ही ज्यादा शुभ माना जाता है ऐसा माना जाता है कि सपने में देवी देवताओं का आना अत्यंत लाबकारी है सपनों में देवी देवताओं का आना एक पवित्र व्यक्ति होने का संकेत देता है ऐसे व्यक्ति को काम्याबी चुपकी भर में मिल जाती है लेकिन ऐसे सपने कभी भी किसी के साथ आपको शेयर नहीं करने चाहिए नंबर चार पूर्वा भास अगर आपको आने वाली घटनाओं का पहले ही आभास हो जाता है तो आप समझ जाए कि दैविय शक्तियों की आप पर कृपा है नंबर पांच पारिवारिक प्रेम आपकी पतनी बेटा बेटी और आपके सभी परिजन आपकी आ अचानक से लाप प्राप्थ हो जाता है आपके किसी भी कार्य में किसी भी प्रकार की आपको कोई बाधा उत्पन्न नहीं होती और सभी कुछ आपको बहुत आसानी से मिल जाता है तो आप समझ जाए कि दैविय शक्तियां आपकी मदद कर रही है दोस्तों नंबर 7 अधित वातावर्ण का है अगर कभी कभी आपको यह महसूस होता है कि मेरे आसपास कोई है या आपको बिना किसी कारण ही आसपास सुगंध का हैसास हो तो समझ जाए कि दैविय शक्ति आपके आसपास ही है और आपकी मदद करना चाहती है नंबर 8 सुहानी हवा आप पूज कर रहे हैं और अगर आपको लगे कि अचानक सुहानी हवा का जोका आया है या शरीर में कुछ अचानक दर्द। ऐसा अकसर बहुत ज्यादा पूजा पाठ करने वाले व्यक्तियों के साथ होता है दोस्तों नंबर 10 रौशनी का कुझ अचानक ही आपको तेज रौशनी का कुझ दिखाई दे जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकते या आपको अचानक ही कानों में मधुर संगीत सुनाई दे और आप आश्चर्य में रह जाए कि यहां आज तो कोई संगीत वजह नहीं रहा फिर भी वह आपके कानों में सीटी बजने की तरह सुनाई दे तो आप समझ जाए कि दैविय शक्तियां आपके आस पास ही है और आप से बात करने की कोशिश कर रह की है ऐसा अकसर उन लोगों के साथ होता है जो निरंतर ही अपने इस्ट देव का मंतर जब करते रहते हैं दोस्तों नंबर 11 किसी की आवास सुनाई देना दोस्तों आप रातरी में गहरी नींद में सो रहे हैं और आपको लगता है कि किसी ने मुझे आवास दी है या उठान हुआ हो तो आप समझ जाए कि आप पर किसी अलोकिक शक्ती की महरबानी है ऐसे में आप हनुमान जी का ध्यान करें और धन्यवाद करें दोस्तों नंबर 12 सपने में अगर आपको हरे भरे बाग बगीचे या फिर खेत दिखाई दे यानि चारों तरफ सिर्फ हरियाली ही हरि दिखाई दे तो इसका मतलब है कि आपको जल्द धन प्राप्थ होने वाला है इसी तरह अगर आपको सपनों में शंक और मंदिर की घंटियों की आवाज सुनाई दे तो इसका मतलब आपके पास किसी ना किसी माध्यम से धन आने वाला है दोस्तों नंबर 13 सपने में उल्लू देखना भी धन की प्राप्थी का संकेत माना जाता है सपने में लाल साडी वाली महिला पूर्ण श्रिंगार करें दिखाई दे तो इसका मतलब है कि आपको लक्षमी माने दर्शन दिये हैं जिससे आपकी आर्थिक स्थिती जल का संकेत माना जाता है अगर सपने में सफेद या फिर सुनहरे रंग के सांप को देखा है तो इसका मतलब है कि आपको जल्द ही धन की प्राप्ती होगी दोस्तों नंबर 14 सपने में अपने आपको घोडे पर चड़ते देखना मतलब आपको कोई नया काम मिल सकता है जिससे आपको अच्छा खासा लाप प्राप्त होगा नौकरी वालों को यह सपना आए तो इसका अर्थ है आपकी उन्नती होगी अगर आप सपने में काले बादल देखते हैं साथ ही बारिश भी देखें तो इसका मतलब आप जीस भी चीज में निवेश कर रही हैं वहां आपको ल से धन मिलने वाला है सफेद कमल लाल रंकी चमेली चांदनी और गुलमोहर के फूल सपने में दिखाई देना निश्चित ही भविश में अपार धन संपत्ती के आने का संकेत है नंबर 16 रात में अचानक ही एक क्षण के लिए बांसुरी या घंटी की आवाज आना भी इसी दिन ऐसी आवास सुनाई दे या कोई भी इस तरह का आभास हो तो आप उस सवाल का पीछा ना करे इन आभास के बारे में सिर्फ अपने परिवार या किसी बुजर्ग को ही बताएं किसी बाहरी व्यक्ति को बताने से इसका प्रभाव कम हो जाता है और इससे मिलने वाल आपको नहीं मिलता दोस्तों नंबर 17 अगर आपको रात में 12 से 3 बजे के बीच पायल की आवास सुनाई देती है तो यह बहुत ही ज्यादा शुब संकेत है ऐसे में आपको डरना नहीं चाहिए कई लोग इसे नकारात्मक शक्तियों से जोड़कर घबरा जाते हैं और उठक अगर घर में लाइट जला देते हैं लेकिन ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है अगर आपको ऐसे आवास सुनाई देती है तो यह नकारात्मक शक्तियों का संकेत नहीं है इस समय अगर पायल की चलने की आवास आ रही है तो इसका मतलब है कि आपके घर में माता लक्षमी का आगमन हो रहा है ऐसे में आप उस समय भैभीत होने की बजाय प्रसन्न हो जाए और मन में माता लक्षमी का ध्यान करके इच्छा जाहिर करके सो जाए दोस्तों के यहां है वह संकेत हैं जिनसे आप जान सकते हैं कि इश्वर आपसे बहुत ही प्रसन्न है जल्द ही आपको मा अलामाल करने वाले हैं चलिए अब जानते हैं कि कौन सा है वह काम जो आपको तब करना है जब अगर आपकी नींद तीन से पांच बजे के बीच खुलती है यह काम करने से न चुके वरना यह समय आपके लिए शुब फल की जगह बेकार हो जाएगा दोस्तों ऐसे में आपको उसी समय उठ जाना चाहिए आपको दोबारा सोना नहीं चाहिए यह गलती बिलकुल भी ना करें आपको उठकर सनान करके नित्य कर्मों से निवरिक्त होकर भगवान का ध्यान करना चाहिए पूजा पाठ करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपको सुख और शांती मिलती है और इच्छा पूर्ती का वर्दान भी मिलता है दोस्तों अगर विडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखे